आज एक बार फिर से आपको कश्मीर में हो रही बर्फ़बारी से जुड़ी तमाम खबरें जो हमारे पास हैं वो पहुंचाने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से मेरे ऑफिशियल यूट्यूब पेज पर स्वागत है। तस्वीरें जो आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये तस्वीरें गुलमर्ग की हैं। शनिवार देर रात की तस्वीरें ये हमने रिकॉर्ड की हैं और तमाम अपने दर्शकों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि देर रात को शनिवार स्नोफॉल हुआ, हल्का हल्का स्नोफॉल हुआ, लेकिन सुबह तक दो से चार इंच लगभग स्नोफॉल गुलमर्ग में देखने को मिला। आप देख सकते हैं तस्वीरों में रात का समय है, लेकिन किस तरह से स्नोफॉल आपको गिरती हुई नज़र आ रही होगी। हालांकि तमाम दुकानें रात को बंद हो जाती हैं, सारे होटल्स, लोग अपने अपने होटल्स में चले जाते हैं। जो भी तमाम टूरिस्ट देश के अलग अलग राज्यों से गुलमर्ग पहुंचे होते हैं वो रात के समय में अपने होटल में चले जाते हैं। लेकिन ये नज़ारा जो आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये रात के विजुअल हैं जो हमने रिकॉर्ड किए और सोचा क्यों ना अपने तमाम दर्शकों तक ये विजुअल पहुंचाए जाएं और उनको ये तस्वीरें दिखाएं कि गुलमर्ग में स्नोफॉल हो चुका है। आप अपने बच्चों के साथ, अपने माता-पिता के साथ गुलमर्ग में घूमने आ सकते हैं। हालांकि पिछले दिनों काफ़ी वीडियोस वायरल हो रहे थे कि स्नोफॉल नहीं हुआ है, लेकिन अब स्नोफॉल गुलमर्ग में हो चुका है। शनिवार की रात को भी हुआ था और मौसम विभाग की माने तो अब आगे भी स्नोफॉल हो सकता है। बात अगर रविवार की करें, यानी आज की बात, तो आज भी शाम को स्नोफॉल हो सकता है, ऐसा मौसम विभाग का कहना है। और अगले दिनों भी स्नोफॉल देखने को मिल सकता है और बारिश भी जम्मू के कुछ इलाकों में हो सकती है। लेकिन अब आने वाला वक्त ही तय करेगा कि किन किन जगहों पर बारिश होती है और किन किन जगहों पर बर्फ़बारी। फ़िलहाल ये विजुअल जो हमने आपको दिखाने की कोशिश की है, आज इस वीडियो का माध्यम यही था कि आप इस वीडियो को देखें कि किस तरह का snowfall kashmir में हो रहा है और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ साझा कीजिए और ताकि हर टूरिस्ट यहाँ पर इस समय पहुँचे, क्योंकि जहाँ पर जितने भी हमारे भाई हैं वो उनका जो रोज़गार है वो इसी बर्फ़बारी पर टिका होता है। अगर बर्फ़बारी नहीं होती तो उनका जो रोज़गार है वो रुक जाता है और कहीं ना कहीं उन्हें अपने घर परिवार को चलाने में दिक्कत आती है। लेकिन अब परमात्मा की, प्रभु श्री राम की कृपा हो चुकी है और बर्फ़बारी जो गुलमर्ग में देखने को मिल रही है, बस अब हमारा यही कर्तव्य है कि हम इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने तमाम दोस्तों तक साझा करें और दिखाएं कि किस तरह का snowfall गुलमर्ग में हुआ है और तमाम टूरिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में वहां पर पहुंचें और इस बर्फ़बारी का आनंद लें। आपकी क्या राय है इस वीडियो को लेके या फिर जो बर्फ़बारी हो रही है, आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय रख सकते हैं। फिलहाल इसी वीडियो के साथ आप हमें दें इजाज़त। आप सभी अपना ध्यान रखें। नमस्कार।